सो गाइस, IRONMAN AUR PINTO में आपका स्वागत है। ये कॉमिक्स मैंने प्रिपेयर की थी, इसके दो पार्ट्स को प्रिपेयर कर लिए थे, ये लास्ट इसका पार्ट है। आइए देखते हैं इसकी क्या स्टोरी रहती है। RADHA COMICS का ये कैरेक्टर है। नशे के व्यापारियों के खिलाफ एक्शन में इंस्पेक्टर सुल्तान सिंह से स्मैक, हीरोइन आदि नशीले पदार्थों की तस्करी करने वाले अपराधी बुरी तरह चिढ़ गए थे और कुख्यात गैंग ब्लैक गोल्ड के बॉस ने अपने किलर्स इंस्पेक्टर सुल्तान सिंह के पीछे लगा दिए थे। हत्यारे PINTO, चंगेजी, माथुर और अकरम ने सुल्तान सिंह को इतना मारा कि वह मृतप्राय हो गया, किंतु डॉक्टर केस्टो व डॉक्टर मुखर्जी ने उसे बना दिया IRONMAN. फिर IRONMAN सुल्तान सिंह नशे के व्यापारियों के खिलाफ उठ खड़ा हुआ और उसने माथुर, अकरम और चंगेजी को जहन्नुम पहुंचा दिया और PINTO को ले आया डॉक्टर केस्टो के पास। डॉक्टर मुखर्जी अपने मित्र डॉक्टर केस्टो की मर्जी के खिलाफ PINTO को अपनी प्रयोगशाला में ले गया। बाद में जब IRONMAN सुल्तान सिंह को पता चला कि डॉक्टर मुखर्जी वास्तव में ब्लैक गोल्ड है, उसने अपने मित्र डॉक्टर केस्टो को भी मार दिया होता, क्योंकि डॉक्टर केस्टो उसकी असलियत जान गया था। तब IRONMAN ने डॉक्टर मुखर्जी को मार डाला, किंतु मरते हुए व्यक्ति ने बताया कि वह असली डॉक्टर मुखर्जी नहीं है, वह उसका डुप्लीकेट क्लाउन है और असली डॉक्टर मुखर्जी यानी ब्लैक गोल्ड ने IRONMAN के मुकाबले खड़ा करने के लिए PINTO को तैयार किया। तो IRONMAN चल पड़ा प्रयोगशाला की ओर। पढ़े ब्लैक गोल्ड। कहाँ है PINTO, कहाँ है असली डॉक्टर मुखर्जी? पहले हमसे तो निपट लो राजा। ओह, लगता है ब्लैक गोल्ड कि तुम लोगों को यहाँ छोड़ गया है, मगर तुम लोग यहाँ नहीं जानते कि वह तुम्हें मरने के लिए छोड़ गया है। बेहतर होगा कि तुम लोग मेरे रास्ते में न आओ। मुझे बताओ ब्लैक गोल्ड और PINTO कहाँ है और यहाँ से सही सलामत वापस लौट जाओ। जरूर आएंगे, मगर तेरा अंतिम संस्कार करके। मेरे ऊपर तुम्हारी गोलियां असर नहीं करेंगे। धाएं धाएं धाएं। किंतु IRONMAN सुल्तान सिंह की किसी भी बात पर बदमाश ने कोई ध्यान नहीं दिया, बल्कि धाएं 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 सुल्तान सिंह पर अंधाधुंध गोलियों की बौछार कर दी गई। और तब लगता है मुझे दयालुता का दामन छोड़ना ही पड़ेगा। IRONMAN सुल्तान सिंह कहर बनकर उन बदमाशों पर टूट पड़ा। हाय मर गया, ढिशुम। एक को उसने मारा, दूसरे को सिर से ऊपर उठा लिया। हाय बचाओ। फिर अन्य बदमाशों के ऊपर उसे उछाल दिया और फिर ढिशुम धड़ाक ठाक। IRONMAN के घूंसों ने सभी बदमाशों को चारों खाने चित्त कर दिया, मगर अभी उसका रास्ता पूरी तरह साफ नहीं हुआ था। ये सब तो गए काम से, अब आगे बढ़ूं, शायद डॉक्टर मुखर्जी और PINTO के बारे में कोई जानकारी मिल सके। IRONMAN जैसे ही आगे बढ़ा, एक अलमारी के पीछे एक बदमाश ने रॉड पर रॉड से उस पर आक्रमण कर दिया। ठाक। किंतु IRONMAN सुल्तान सिंह पर यह वार भी बेअसर था, वह घूम गया। ओहो, तो तू भी अभी तक बच सकता है पिल्ले।
यह ले, तू भी मंगलवार के प्रसाद का भोग लगा ले। जय बजरंग बली। धड़ाक धड़ाक। उस बदमाश की IRONMAN ने तबीयत से ठुकाई की, मगर इस तरह की बेहोश न होने पाए। और फिर बता डॉक्टर मुखर्जी कहाँ है, PINTO कहाँ है? मुझे नहीं मालूम, सच कहता हूँ। तो किसे मालूम है? सुराब बता सकता है, सारे ठिकाने उसे ही पता है। IRONMAN ने बदमाश से सोराब के अड्डे के बारे में मालूम किया और फिर शाम के समय सोराब कहाँ होता है यह सारे शहर को मालूम है, तुम्हें नहीं मालूम? मैं सारा शहर नहीं हूँ मोटे गंजे। अरे अरे यह क्या, तुम तो दादागिरी दिखाने लगे। पटाख। फालतू बात नहीं, जो पूछा है इसका जवाब दो। जाने क्या था IRONMAN सुल्तान सिंह की आवाज़ में कि मोटा गंजा रिसेप्शनिस्ट कांप गया और सोराब वह नीचे फड़ पर होगा, फड़ पर एक चाल दो हज़ार की। तुम बहुत मोटी गेम खेलते हो सुराब। हमारा सिद्धांत है खाओ तो घी से, नहीं तो जाओ जी से। ही ही ही। तभी क्रिंग क्रिंग। हेलो सुराब स्पीकिंग। सुराब मैं भीमा बोल रहा हूँ। कोई खतरनाक सा आदमी तुम्हें पूछता हुआ फड़ पर आ रहा है। तूने उसे मेरा पता क्यों बताया बेवकूफ़? उसे यह क्यों बताया कि मैं नीचे फड़ पर हूँ? मैं क्या करता सुराब, तुम्हारे बारे में तो सब जानते हैं। हाँ जानता हूँ, मगर पुलिस फिर भी नहीं जानती, क्योंकि पुलिस को पैसा भी जाता है, मगर फिर भी कोई केंद्रीय जासूस हो तो। तभी बात खत्म हो गई सुराब। तो कौन हो गड़ब? आओ हम किसी बात अपनी बात किसी कोने में चलकर शुरू करेंगे। मेरा हाथ छोड़ो। चलो तो सही मेरे साथ, या मैं ज़बरदस्ती चलूँ? अरे अरे छोड़ो मुझे, कौन हो तुम, बात क्या है? सारे हाल में सन्नाटा सा छा गया था। किसी की हिम्मत IRONMAN को रोकने की नहीं हुई। IRONMAN सुराब को खींचते हुए एक कोने में ले गया। फिर मुझे ब्लैक गोल्ड के उन अड्डों की जानकारी चाहिए जिसके बारे में पुलिस भी नहीं जानती और हर बदमाश भी नहीं जानता, क्योंकि तुम ब्लैक गोल्ड के नशीले पदार्थों के सबसे बड़े सप्लायर हो। मैं कुछ नहीं जानता, और सुनो, यह दादागिरी मुझ पर मत झाड़ो, मैं बहुत खतरनाक आदमी हूँ। अच्छा, अब मुझसे ज़्यादा नहीं हो गए। कहो तो फेंक मारो दीवार, तुम्हारी खोपड़ी दो टुकड़े हो जाएगी। नहीं नहीं, छोड़ो मुझे। तो फिर बताओ ब्लैक गोल्ड के अड्डे पर कहाँ कहाँ है, वह कहाँ पर मिलेगा? नहीं नहीं, वह मुझे मरवा देगा। नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। और फिर आखिरकार सुराब को मुंह खोलना ही पड़ा। उसने बताया, यूँ तो ब्लैक गोल्ड के अड्डे बहुत हैं, मगर उसका सबसे सेफ अड्डा काली पहाड़ी पर है। काली पहाड़ी पर किस जगह, यह मैं नहीं जानता, मगर मेरी बात का यकीन करो। या कर लिया यकीन। अब तू मरने के लिए तैयार हो जा सुराब। नशीले पदार्थ बेच बेच कर तूने देश और समाज से गद्दारी की है, नौजवानों को गुमराह किया है। नहीं नहीं, मुझ पर रहम करो।
IRONMAN ने सोराब को सिर से ऊपर उठा लिया और उसने पूरी ताकत से दीवार पर की ओर फेंका। भड़ाक। और फिर IRONMAN जैसे ही वहाँ आया था वैसे ही वापस भी लौट गया। किसी ने उसका रास्ता रोकने की हिम्मत नहीं की। फिर शुरू हुआ सिलसिली त, सिलसिला तबाही और बर्बादी का। IRONMAN ने नशीले पदार्थों का धंधा करने वालों को मौत के घाट उतारना शुरू कर दिया। टार धान ढिशुम और स्मगलरों के अड्डों को नेस्तनाबूद करने लगा। फिर वह आखिर में पहुंच गया काली पहाड़ी पर। कहाँ पर हो सकता है ब्लैक गोल्ड का अड्डा? यहाँ न सिर्फ पेड़ और चट्टानें दिखाई दे रही हैं, शायद ऐसे ही किसी चट्टान के पीछे कोई गुप्त द्वार हो। रात होने वाली है, मुझे किसी चट्टान ऊंची चट्टान के पीछे छिप जाना चाहिए। कुछ देर बाद यह चट्टान ठीक रहेगी। इस चट्टान से मैं काली पहाड़ी का अधिकांश क्षेत्र बखूबी देख सकता हूँ। बस रात का अंधेरा समस्या न पैदा करे। धीरे धीरे रात का अंधेरा गहराने लगा। मुझे अब भी सब कुछ अच्छी तरह दिखाई दे रहा है। रात को मेरी आंखें भली भांति टूट देखने में सक्षम है। कुछ देर बाद घर एक चट्टान अपने स्थान से खरकी और PINTO उस चट्टान के पीछे से बाहर निकला। हा हा हा, अब मैं सुपर मैन हूँ और ब्लैक गोल्ड के सारे दुश्मनों को अपनी सुपर पावर से समाप्त कर दूंगा। तभी शुरुआत मुझसे करो PINTO. आवाज़ें सुनकर IRONMAN वहां आ पहुंचा जहां PINTO था। भाग जाओ तुम, वरना तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। उससे पहले ही मैं तुम्हें जहन्नुम पहुंचा दूंगा। या ठाक, तेरी इस वार का मुझ पर कोई असर नहीं होगा बच्चे। अब तू मेरे वार से तू बच ले। PINTO ने IRONMAN के शरीर को फिरकनी की तरह घुमाया और दूर उछाल फेंका। उफ, यह वही PINTO नहीं है जिससे मेरा दो बार टकराव हो चुका है। रास्ते में एक पेड़ था। IRONMAN ने उसी पेड़ की एक शाख को थाम लिया। फिर वह जितनी वेग से PINTO ने उसे फेंका था उतने ही वेग से वह पलटा और PINTO के निकट पहुंचकर उसने एक जोरदार घूंसा PINTO की छाती पर जड़ दिया। ढिशुम। मगर PINTO भी अब फौलादी जिस्म का मालिक बन चुका था। उस पर कोई असर नहीं हुआ, बल्कि उसने भी पलटकर जोरदार घूंसा IRONMAN के जबड़े पर जड़ दिया। ढिशुम। IRONMAN काली पहाड़ी पर लुढ़कता पुढ़कता नीचे की ओर जाने लगा। तभी एक तेज आवाज़ वातावरण में गूंजी, सुल्तान सिंह, अब तुम PINTO का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। PINTO जा रहा है डकैतियाँ डालने, अगर तुम उसे रोक सको तो रोक लो। यह आवाज़ तो डॉक्टर मुखर्जी की है। कहाँ से आ रही है यह आवाज़? तभी IRONMAN सुल्तान सिंह की काली नज़र काली पहाड़ी पर छलांगे भरते भरते दूर भागते PINTO पर पड़ी। इतनी आसानी से मैं तुझे यहाँ से भागने नहीं दूंगा PINTO. और IRONMAN शीघ्रतापूर्वक PINTO के पीछे भागा। भागते भागते PINTO एक सड़क पर पहुंचा। सड़क पर दूर से एक कार आती दिखाई दे रही थी। PINTO सड़क के बीचों बीच खड़ा हो गया और कार रोको। नहीं, कौन हो तुम? अरे मेरी कार आगे क्यों सरक नहीं रही? बाहर निकलो, यह कार मुझे चाहिए। थोड़ी देर बाद उफ आह, वह फौलादी आदमी मेरा कार छीन कर इधर भाग गया। घबराओ मत, तुम निकट के पुलिस स्टेशन पहुंच एफआईआर दर्ज करवाओ। मैं उस बदमाश की खबर लेने उसके पीछे जा रहा हूँ। उधर एक शानदार कोठी के अपने बेडरूम में सेठ लक्ष्मीचंद अपना दिन भर की बिक्री की नकदी तिजोरी में तिजोरी में रखने ही जा रहा था कि छनाक। सेठ लक्ष्मीचंद ने पलट कर देखा तभी कौन धप। पुलिस पुलिस बचाओ, अह गड़ब। और कुछ देर बाद सेठ लक्ष्मीचंद वहां मरा पड़ा था और तिजोरी के अंदर बाहर का सारा रुपया गया था और डकैती सिर्फ एक जगह पर नहीं पड़ी थी। उस रात बहुत से करोड़पतियों के यहाँ डकैतियाँ पड़ी। पुलिस थाने में बार बार फोन की घंटियाँ बजने लगी, क्रिंग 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 क्रिंग। हर फोन पर एक नई जगह डकैती का समाचार था। ओह नहीं, फिर एक डकैती। उसी रात पुलिस विभाग में खलबली मच गई। जबकि काली पहाड़ी पर अपने गुप्त अड्डे में ब्लैक गोल्ड उर्फ डॉक्टर मुखर्जी सब कुछ देखते हुए PINTO को आदेश दे रहा था, शाबाश PINTO, अब तुम वापस लौट आओ। और फिर PINTO की कार वापस काली पहाड़ी की ओर जाने के लिए हवा से बातें कर रही थी। ठीक तभी एक स्थान पर आलम भाई, देखना तो वह जो सामने से कार आ रही है, क्या नंबर है उसका? नंबर? अरे सुरेश सिंह, यह वही कार है जिसकी चोरी की रिपोर्ट दो घंटे पहले आउटर थाने में दर्ज करवाई गई थी, तो फिर इसे फौरन रोकना चाहिए। मगर वे दोनों पुलिसमैन कार को रोक नहीं सके। बैरियर तोड़ती हुई कार उन्हें कुचलती हुई आगे भाग निकली। उधर अपने गुप्त अड्डे पर डॉक्टर मुखर्जी सब कुछ देखकर प्रसन्न हो रहा था। हा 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 हा, सिर्फ आज ही कुछ घंटों में PINTO ने पचास लाख से अधिक लूट की रकम एकत्रित कर ली। अब मुझे फिर से नया गिरोह व नए अड्डे बनाने में कोई मुश्किल नहीं होगी। PINTO आंधी तूफान की तरह कार दौड़ाता हुआ काली पहाड़ी के निकट पहुंचा। उसने कार रोकी। तभी कार से नोटों की कई गठरियां व बोरे निकलकर उन रोबोटों ने अपने कंधे पर लाद लिए। फिर वह चट्टान के पीछे उत्पन्न गुप्त मार्ग द्वारा ब्लैक गोल्ड के अड्डे पर प्रविष्ट हुए। मगर इससे पहले कि गुप्त मार्ग बंद हो पाता, पहाड़ के मानिंद कोई उन सब पर टूट पर गिर पड़ा था। यह था IRONMAN. मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था PINTO, तुम जान मैं जानता था तुम लौट कर यहीं वापस आओगे। और अब मैं तुम्हें व तुम्हारे इस अड्डे को भी नेस्तनाबूद कर दूंगा। ढिशुम। तू फिर आ गया मुझसे टकराने, अब की बार मैं तुझे जीवित बचकर जाने नहीं दूंगा। ढिशुम। IRONMAN उछलकर पीछे की दीवार से टकराया। दीवार भरभरा कर टूट गई। शक्ति व फुर्ती में PINTO मेरे बराबर ही है, बस मुझे बुद्धि व कौशल से ही इसे प्राप्त करना होगा। भड़ाक।
अगले ही पल IRONMAN PINTO पर झपटा और उसने अपने सिर की टक्कर PINTO के सीने पर दे मारी। धाड़। IRONMAN को पता भी नहीं चला क्योंकि कब वहां मौजूद रुपयों रोबोट रुपयों के गट्ठर लेकर वहां से गायब हो गए थे और ब्लैक गोल्ड के सामने पहुंच गए थे। ब्लैक गोल्ड उर्फ डॉक्टर मुखर्जी टीवी स्क्रीन पर PINTO व IRONMAN की टक्कर देख रहा था। एकाएक उसने आदेश प्रसारित किया, PINTO तुम फौरन हेलीपैड पर पहुंचो, हम यह अड्डा भी छोड़ रहे हैं और IRONMAN सुल्तान सिंह को परास्त करना भी तुम्हारे लिए मुश्किल हो। उधर IRONMAN से लड़ते लड़ते एकाएक PINTO पलट कर भागा। अरे यह इसे अचानक क्या हुआ? फिर IRONMAN भी PINTO की तरफ भागा। भागकर जाएगा तू कहाँ? PINTO एक बेडरूम में पहुंचा। उसने पलंग को एक स्थान से नीचे घुमाया तो नीचे का फर्श घूमता चला गया और एक गुप्त मार्ग उत्पन्न हो गया। उस गुप्त मार्ग से PINTO एक सुरंग में उतर गया और दौड़ता हुआ सुरंग के आगे बढ़ने लगा। आखिरकार सुरंग खत्म हुई और PINTO सुरंग के बाहर निकलने लगा। वही एक हेलीकॉप्टर खड़ा था जिसमें डॉक्टर मुखर्जी सवार थे। PINTO सुरंग से बाहर न निकल पाया। अंदर से किसी ने उसकी टांगें पकड़कर खींची। तभी हेलीकॉप्टर उड़ने लगा। घर जल्दी आओ PINTO. जैसे ही PINTO अपनी टांग छुड़ाकर हेलीकॉप्टर की तरफ भागा, मगर तब तक हेलीकॉप्टर काफ़ी ऊंचा उठ चुका था। मैं सीढ़ी लटका रहा हूँ PINTO, तुम जल्दी से ऊपर आ जाना। डॉक्टर मुखर्जी ने हेलीकॉप्टर की सीढ़ी नीचे लटकाई। PINTO ने सीढ़ी थाम ली और ऊपर चढ़ने लगा, किंतु सुरंग के गुप्त द्वार से तब तक IRONMAN भी बाहर आ चुका था। वह हेलीकॉप्टर की तरफ लपटा तब कि वहां पर मौजूद रोबोटों ने छोटे छोटे हैंड ग्रेनेड IRONMAN पर फेंके। IRONMAN ने क्रिकेट के खिलाड़ी की तरह अपने हाथ से ही उन हैंड ग्रेनेडों पर शॉट मारे। ठक ठक ठक। गनीमत थी कि हैंड ग्रेनेड वहां न फटे। हैंड ग्रेनेड रोबोटों पर गिरे और ब्लास्ट हो गए। भ्राम भ्राम रोबोटों के परखच्चे उड़ गए। IRONMAN ने तुरंत ही छलांग लगाते हुए एक हाई जंप मारी और हेलीकॉप्टर की लटकती सीढ़ी पकड़ ली। IRONMAN से ठीक ऊपर सीढ़ी पर PINTO का पाँव था। उसने पाँव से IRONMAN के हाथ पर चोट मारी तो IRONMAN ने उसका एक पाँव पकड़कर झटका दिया। उफ, मैं गिरा। नहीं नहीं, बाल बाल बचा। तभी डॉक्टर मुखर्जी ने शीघ्रतापूर्वक सीढ़ी ऊपर खींची और अपना पैर छुड़ाकर IRONMAN के साथ अपना पैर IRONMAN के हाथ से छुड़ाकर PINTO ने हेलीकॉप्टर में प्रवेश किया। इससे पहले कि IRONMAN हेलीकॉप्टर में प्रवेश करता, डॉक्टर मुखर्जी ने बाकी सीढ़ी काट दी, किंतु IRONMAN ने सीढ़ी पर झूलते हुए उल्टी कलाबाजी खाई और पलक झपकते ही वह कला हेलीकॉप्टर के अंदर था। फिर हेलीकॉप्टर में ही IRONMAN और PINTO में संघर्ष शुरू हो गया। निशुम निशुम।
तुझे मैं आकाश से धरती पर फेंक दूंगा। तेरी यह हसरत कभी पूरी नहीं होगी। IRONMAN व PINTO एक दूसरे से उलझे हुए थे कि पायलट की सीट पर बैठे डॉक्टर मुखर्जी ने एकाएक एक विशेष प्रकार की गन निकाली। अब मैं इस गन से मैं तुझे राख कर दूंगा सुल्तान सिंह। मगर तभी हाय ठाक। IRONMAN के पैर की एक ठोकर डॉक्टर मुखर्जी के सिर पर हुई। डॉक्टर मुखर्जी की चेतना लुप्त हो गई और हेलीकॉप्टर बुरी तरह डगमगाने लगा। थोड़ी ही देर बाद हेलीकॉप्टर तेजी से नीचे की ओर आने लगा। नीचे समुद्र था। छपाक। हेलीकॉप्टर समुद्र के जल में गर्क हो गया। एक दूसरे से उलझे हुए PINTO IRONMAN ने समुद्र में भी एक दूसरे को न छोड़ा। टिशुम छपाक। दोनों में बराबर का बल था, टक्कर बराबर की थी। अब हम सामने आमने सामने के युद्ध में हम दोनों में से किसी एक दूसरे को परास्त होना मुश्किल है। छपाक। एकाएक IRONMAN ने जल में गोता लगाया। कहाँ भाग गए डरपोक, सामने आ। मैं यहाँ हूँ PINTO. और फिर वह निकट ही था जब IRONMAN और PINTO की गर्दन तोड़कर उसे समाप्त कर देता। अचानक ही अच्छा IRONMAN और PINTO एक दूसरे से अलग होकर दूर उछल गए। एक शार्क मछली ने एक अपने पूंछ की जोरदार टक्कर मारी और IRONMAN और PINTO एक दूसरे से अलग होकर दूर उछल गए। समुद्र की लहरों के तेज बहाव में PINTO बहता PINTO शीघ्रता पूर्वक हाथ पांव चलाने हुए तैरने लगा और उस तरफ बढ़ने लगा जिस तरफ बहुत से पेड़ आदि दिखाई दे रहे थे। वह एक छोटा सा टापू था। कुछ ही देर में PINTO उस टापू के किनारे आ लगा। तभी एक जंगली व्यक्ति लोहे की एक भारी सी गदा लिए PINTO के सामने कूदा। हो हो हो। बस जंगली की गदा का वार PINTO के सिर पर होने ही वाला था कि PINTO तेजी से झुक गया। भड़ाक। अगले ही पल PINTO बाज की तरह उस जंगली पर झपटा और टिशुम टिशुम। जंगली की गदा PINTO ने संभाल ली और धरती पर गिरे जंगली पर वह वार करने ही वाला था कि पीछे से IRONMAN ने उसकी गदा पकड़ ली। जंगली उठा और अपनी जान बचा कर भागा। भागते हुए चिल्ला रहा था, या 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 या। PINTO ने IRONMAN के हाथ से गदा छुड़ाने में आखिरकार सफलता पा ली और फिर PINTO गदा से IRONMAN पर वार करने लगा। ठाक ठाक, अब मैं नहीं तुझे छोड़ूंगा। तभी बहुत सारे जंगलियों की भीड़ उस ओर आती दिखाई पड़ी। सबके हाथों में हथियार थे। वे बुरी तरह शोर मचा रहे थे। हो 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 हा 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 हो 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 हो। IRONMAN उस समय PINTO के वार से मार खा रहा था। PINTO गदा से वार किए जा रहा था। तभी ठाक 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 कि एक जंगली ने अपनी गदा IRONMAN की तरफ उछाल ली। IRONMAN ने गदा लपक ली और फिर शुरू हुआ गदा युद्ध। टन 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 टन।
अचानक IRONMAN के एक करारे वार से PINTO के हाथ से गदा छूट गई और अब बारी थी IRONMAN की। ठक। आखिरकार PINTO को वहाँ से भागने पर मजबूर होना पड़ा। वह भागा, उसके पीछे IRONMAN व उसका जोश बढ़ाते शोर मचाते जंगली भी भाग रहे थे। हो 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 हा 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 हा। उस टापू पर एक भयंकर ज्वालामुखी था। PINTO उसी की ओर भागता रहा। ज्वालामुखी के बारे में अनजान IRONMAN PINTO की तरफ भागता रहा। सारे जंगली बहुत पीछे छूट गए। आखिरकार वे ज्वालामुखी के दहाने पर पहुंच गए। आश्चर्यजनक रूप से वहां पहले से एक शख्स मौजूद था। वह था डॉक्टर मुखर्जी। आओ सुल्तान सिंह, मैं जानता था कि PINTO तुम्हें इस हेलीकॉप्टर तक जरूर लाएगा। हेलीकॉप्टर से भाग निकलने में असफल होने पर मैंने तुम्हें यहीं पर मारने का निश्चय किया हुआ था। अब मेरी इस विशेष लेजर गन की किरणों की मार द्वारा तुम्हें तीव्र धक्का देकर मैं इस ज्वालामुखी में धकेल दूंगा। यह गन विशेष प्रकार की है, इसे मैं किसी भी किसी को भी किसी भी दिशा में धकेल सकता हूँ। और फिर डॉक्टर मुखर्जी ने लेजर गन से किरणें छोड़ी, मगर IRONMAN ने हवा में ऊंची उड़ान भरकर स्वयं को बचा लिया और किरणों की लपेटे में आ गया PINTO। PINTO चीखता हुआ ज्वालामुखी में गिरता चला गया और फिर डॉक्टर मुखर्जी की पीठ पर IRONMAN की टांगों का वार पड़ा और डॉक्टर मुखर्जी स्वयं को संभाल ना सका, वह भी ज्वालामुखी में गिरता चला गया। डॉक्टर मुखर्जी ने IRONMAN के लिए जो अंत तय किया था वह उसी का शिकार हो गया और चूंकि IRONMAN ने एक जंगली की जान PINTO के हाथ से बचाई थी, इसलिए उस टापू के जंगलियों ने उसे अपना हीरो बनाकर खूब जश्न मनाया। तो गाइस ये स्टोरी ख़त्म होती है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मेरे को।